Systummm systummm systummm, मैंने कई बार आपको ये पूछा है Systummm Systummm लेके elvish के आने के बाद कितना असलियत में कितना घर का सिस्टम हिला है?
यार एक तो मेरे को पता नहीं था कि elvish yadav का ये जो Systummm वर्ड है उसके पीछे क्या चीज़ है और क्या उनकी फैंस ये बोलते हैं। तो जब उन्होंने मुझसे पहली बार कहा था कि भाई ये सिस्टम है सिस्टम है, तो मैंने उनसे, जब हम लोग लड़ ही रहे थे तो मैंने बोला यार मेरे को कुछ ये सिस्टम विस्टम समझ में नहीं आता, जो बोलना है मुंह पे बोल।
हम्म हम्म हम्म।
मुझे अभी भी याद है मेरी लाइन।
हाँ।
तो मुझे एक्चुअली नहीं पता था क्योंकि मैं कभी ज़्यादा यूट्यूब पे वीडियोस देखता नहीं हूँ, ना ही मैं रील्स देखता रहता हूँ सारा टाइम।
हम्म
नो डाउट, जबकि मेरा भी यूट्यूब पे एक छोटा सा चैनल है जो सिर्फ ट्रैवल बेस्ड है। जब मैं घूमने जाता हूँ तो मुझे ऐसा अच्छा लगता है कि मैं कुछ वीडियो शूट करूँ, खुद ही एडिट करता हूँ और अपने फैंस को दिखाने के लिए कि मैं यहाँ घूमने गया था, ताकि उनको मैं दिखता रहूँ कि मेरी निजी ज़िंदगी में मुझे क्या पसंद है, इसलिए मैं वो पोस्ट करता था।
हम्म
तो एल्विश के आने से डेफिनेटली वो एक वाइल्ड कार्ड एंट्री था और एक वाइल्ड कार्ड को क्या करना चाहिए, उसमें वाइल्डनेस होनी चाहिए, वो उसने की है। तो बिल्कुल अपनी जगह पे वो खरा उतरा है, क्योंकि उसके आने के बाद घर के अंदर जो माहौल हुआ, भले वो मेरे साथ हुआ हो या फलक के साथ हुआ हो या जिया के साथ हुआ हो, क्योंकि स्टार्टिंग में तो उसके ये तीन टारगेट दिख रहे थे मुझे, मैं तो पहला टारगेट था।
हम्म हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं मैं ये कहना चाहूँगा कि वो अपने जगह पे बिल्कुल खरा उतरा है और you never know, इस बार वाइल्ड कार्ड ही जीत जाए।
ओके, क्या ऐसा लगता है आपको?
ऐसा कोई थंब रूल नहीं है कि वाइल्ड कार्ड नहीं जीत सकता।
क्योंकि यूट्यूब ये इसके bigg boss के इतिहास में आज तक ऐसा नहीं हुआ है, क्या लगता है इतिहास पलटेगा, सिस्टम जीतेगा?
भाई कभी कभी हो जाता है ऐसी चीज़ें उल्टी, और ये सीज़न मुझे ऐसा लग रहा है जिस हिसाब से एल्विश जा रहा है, और उसकी एक समझदारी का साइड भी मैंने देखा है कि वो इंसान बहुत ही समझदार इंसान है और बहुत ही ग्राउंडेड है।
हम्म हम्म हम्म।
वो ना उसमें वो गुरूर नहीं है कि मेरे इतने फॉलोअर्स और मेरा वो और मेरा चैनल और मैं तो ये, उसका गुस्सा आता है पर वो 2 घंटे में ठंडा भी हो जाता है और वो आके सॉरी भी बोल देता है। तो वो बहुत ही अच्छा इंसान, मुझे समझदार इंसान दिखता है, तो इस चीज़ की मुझे रिस्पेक्ट है।
बट अभी जो कंपटीशन जो है अभिषेक मल्हान और एल्विश के बीच में, ये जो कंपटीशन है काफ़ी हाई है। बाकी जो तीन खिलाड़ी है वो अलग है, बट ये जो मेन कंपटीशन है टॉप 2 के रेस में, ये परफेक्ट कैंडिडेट ऑडियंस को लगती है। आप अगर ये जो कंपटीशन और perfect candidate for the top 2 आपको लगते हैं, क्योंकि आपने पूजा मैम का नाम लिया था लास्ट इंटरव्यू में।
यस, मेरे लिए टॉप 2 तो पूजा भट्ट और एल्विश हैं, बट अगर ये सिर्फ वोटिंग के हिसाब से सोचूं और मिलियन फॉलोअर्स के हिसाब से सोचूं तो फिर तो वो अभिषेक मल्हान और एल्विश ही रहेंगे।
हम्म हम्म
बट ऐसा नहीं होना चाहिए, कहीं ना कहीं जनता जो देख रही है, जनता को उस हिसाब से भी कहीं ना कहीं वोटिंग हो रही होगी, क्योंकि पूजा जी के भी तो फॉलोअर्स बड़े होंगे ना अंदर जाने के बाद।
हम्म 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 हम्म।
पूजा जी भी इतने टाइम के बाद दिखी हैं टीवी पे, पर पूजा जी के फॉलोअर्स उन्हें कितना सपोर्ट कर रहे हैं वो हमें दिख नहीं रहा है।
राइट।
और पूजा जी फिनाले में भी पहुंच गई हैं, तो कहीं ना कहीं उनके फॉलोअर्स भी उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे मैं उनका फॉलोअर हूँ और मैं उन्हें सपोर्ट कर रहा हूँ।
हम्म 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 हम्म। राइट।
तो देखते हैं यार जो होगा, we have to accept it, क्योंकि जनता असली बॉस है and we have to respect it.
Yes.